जय मां हिंगलाज माता। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Balaji astrology में। तो कन्या राशि वालों, आपका घर उजाड़ने पर तुली है इस नाम की औरत, सावधान हो जाइए मित्रों, क्योंकि सवाल आज का नहीं, पूरे जिंदगी भर का है। और जब आप इसका नाम सुनेंगे तो इसका नाम सुनकर खून के आंसू आने लगेंगे। तो देखो मित्रों, इसकी सच्चाई। चलिए सबसे पहले वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट बॉक्स में तीन बार जय मां हरसिद्धि अवश्य ही लिख दीजिएगा। दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे में तो अब केवल परमात्मा ही आपकी रक्षा कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों जो आपका दुश्मन है उसने बहुत बड़ा खेल आपके साथ खेल दिया है। आपकी अच्छा आएगा दोस्तों। इस दुनिया ने कई बार बहुत गलत फायदा उठाया और आज भी यह दुनिया आपकी अच्छाई का बहुत बड़ा फायदा उठा रही है। ऐसे में दोस्तों, इन 24 घंटे में एक बहुत बड़े राज से पर्दा उठेगा और आपको तीन ऐसे सच पता लगेंगे जिन्हें सुनने के बाद आपके भी हाथ पैर कांपने लग जाएंगे। अपने दोस्तों, जीवन में अपने आसपास सभी लोगों का भला कर अपने हमेशा सबका अच्छा चाहा। आपने सबका अच्छा किया, आपने कभी किसी की बुराई नहीं कही, कभी किसी को अपशब्द नहीं कहा। लेकिन दोस्तों, हम जानते हैं कि इस दुनिया ने आपकी वह कदर नहीं करी जिसके आप हकदार है। इस दुनिया ने आपका बहुत बड़ा फायदा उठाया है, आपकी अच्छाई का दोस्तों बहुत गलत यहां पर फायदा उठाया गया है और आपके कदम कदम पर ठोकर मारी गई है। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, बस मैं अब आपको नहीं सहन करने दूंगा। अब आपकी जिंदगी की खुशियों को मैं वापस लौट कर रहूंगा आने वाले अगली 24 घंटे में। मित्रों, शनिदेव आपके दुश्मनों का हिसाब किताब करने वाले हैं। जिन लोगों ने दोस्तों आपकी अच्छाई का बड़ा फायदा उठाया ही, जिन लोगों ने कदम कदम पर आपको धोखा दिया है, अब उनकी परीक्षा होने वाली है और उनको एक एक पाई पाई का हिसाब देना होगा। दोस्तों, आपको बता दें, अगले 24 घंटे में आपको और आपके पूरे परिवार को तीन बहुत बड़ी खुशखबरी मिलने वाली है। जिन खुशियों के लिए आप कई सालों से तरस रहे थे, जिन खुशियों के लिए आप दोस्तों तड़प रहे थे, अब वह सब कुछ आपको मिलने वाला है। लेकिन बस आपको यह ध्यान रखना होगा कि आप किसी के दुख का कारण इन 24 घंटे में ना बने। आपके दोस्तों तीन बड़ी सावधानी का ध्यान रखना होगा और वह सारी सावधानी आज की इस वीडियो में हमने आपको बताई है। बहुत ही खुशनसीब होगा दोस्तों वह व्यक्ति जो आज की इस वीडियो को अंत तक देख लेगा, क्योंकि दोस्तों आज का यह वीडियो आपकी राशि के लिए किसी वरदान से काम नहीं है। इस वीडियो में जो बातें हमने आपको बताई हैं वह बातें आपकी जिंदगी बदल कर रख देगी और इस बात की हम आपको गारंटी देते हैं। इसीलिए हम आपसे अनुरोध करेंगे, विनती करेंगे कि आप इस वीडियो को अंत तक देखना दोस्तों।
हम आपके लिए ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो हमेशा लेकर आते हैं और इसके लिए हम आपसे कोई पैसा नहीं मांगते। हम चाहते हैं केवल आपका प्यार और चाहते हैं कि आप हमारी वीडियो को अंत तक देखें ताकि जो सच्चाई है वह आपके सामने आ सके, आपके दुश्मनों का आपको पता लग सके। इसीलिए दोस्तों, अंत तक बने रहिएगा। वीडियो की शुरुआत करने से पहले जितने भी खाटू वाले बाबा श्याम के सच्चे भक्त हैं, वह अभी के अभी इस वीडियो को लाइक कर दी। उसी के साथ जो भी वक्त खाटू वाले बाबा श्याम के चरणों में अपनी अर्जी लगाना चाहता है, वह कमेंट बॉक्स में सच्चे मन से तीन बार जय हो खाटू वाले बाबा श्याम की जय श्री श्याम जरूर लिख देना। मैं गारंटी देता हूं अगले 24 घंटे में बाबा के चरणों में आपकी अर्जी लगेगी और आपकी सारी मनोकामनाएं बहुत जल्द से जल्द पूर्ण होगी। आपके सारे दुख बहुत जल्द दूर होंगे। दोस्तों, गुरुदेव बताते हैं, एक टोपी बेचने वाला व्यक्ति था जो कि टोपियां बेचने का काम करता था। एक दिन वह व्यक्ति जंगलों में से गुजर रहा था। उसे जंगल में दोस्तों बहुत कड़ी धूप थी। उसने सोचा क्यों ना क्वेश्चन कुछ पाल एक पेड़ के नीचे विश्राम कर लूं। जब वह पेड़ के पास पहुंचता है, विश्राम करने के लिए सोता है, तभी दोस्तों वहां कुछ बंदर ए जाते हैं और उसकी सारी टोपियां ले जाते हैं। कुछ समय बाद जब टोपी वाला नींद में से उठाता है, अपनी टोपियां ना पाकर बहुत चिंता में ए जाता है, बहुत परेशान होता है। वह देखता है कि बंदर उसकी सारी टोपियां ले जाकर पेड़ पर बैठ गए हैं। अब वह बहुत प्रयास तो कर लेता है, परंतु वह बंदर उसकी या वापस नहीं करते। फिर क्या था, टोपी वाला बहुत चतुर था, तेज दिमाग का था। उसने अपने सर की टोपी निकल और उसे टोपी को नीचे फेंक दिया। अब दोस्तों, वह कहते हैं ना कि जो बेवकूफ लोग होते हैं वह क्या करते हैं, देखा देखी करते हैं। बंदर भी दोस्तों ज्यादा चालक नहीं था, वह भी था तो एक सीधा साधा जंबरी, उसने भी अपने सर से टोपियां निकल और नीचे फेंक दी। टोपी वाले की चतुराई कम आई, उसने सारी टोपियां समिति और फौरन वहां से रफू चक्कर हो गया। इस कहानी के माध्यम से दोस्तों गुरुदेव हमें यह कहना चाहते हैं और यह समझाना चाहते हैं कि जीवन में दोस्तों परिस्थितियों कभी-कभी ऐसी एज आती है कि जब सीधी उंगली से यदि ना निकले तो उंगली टेढ़ी करनी पड़ती है। यानी दोस्तों जीवन में कभी-कभी हद से ज्यादा विकास यदि करोगे, सीधे तरीके से प्रयास करोगे तो हो सकता है कि सफलता ना मिले। इसीलिए कभी-कभी उंगली को जरा टेढ़ी कर लेना। फिर दोस्तों हो सकता है कि सारे परिणाम ही एक झटका में बदल जाएं। बात समझ आई हो तो लाइक कर कर राधे राधे जरूर लिख दे। आने वाले अगले 24 घंटे में दोस्तों आप स्वयं को काफी ऊर्जावान महसूस करोगे। जी हां दोस्तों, आपके अंदर एक नई शक्ति होगी, आपके अंदर एक नया जज्बा होगा और आप अपने सभी कामों को बहुत आसानी से पूरा कर पाओगे। कारोबार से जुड़े जातकों को बता दें, बिजनेस के मामलों में दोस्तों जरा संभल कर रहना होगा।
जी हां दोस्तों, कुछ लोगों की पूरी नजर आपके व्यापार पर, आपके कारोबार पर पड़ने वाली है। ऐसे दोस्तों, कुछ लोग आपका फायदा उठाने का सोचेंगे, आपको अपनी बातों में फैंसाएंगे जाएंगे और आपसे अपने जरूरी कम निकाला सकते हैं। परंतु दोस्तों, आपको इस बात का ध्यान रखना होगा कि आने वाले अगले 24 घंटे में आप किसी की भी बातों में आसानी से ना फंसे। जी हां दोस्तों, आप भोले भाले व्यक्ति, आप सीधे साधे व्यक्ति, कोई भी आपके सामने आकर अपनी किस्मत का रोना रो देता है तो आप उसकी बातों में बड़ी आसानी से ए जाते हैं, उलझ जाते हैं। परंतु ये गलती अगले 24 घंटे में आप ना करें। साथ दोस्तों, निवेश करने के कई सारे मौके आपके हाथ लगेंगे। यदि आप भी कहीं पर पैसा लगाना चाहते हैं, कहीं पर धन निवेश करना चाहते हैं, तो दोस्तों आपको कई सारे मौके मिल सकते हैं। परंतु यह बात ध्यान रहे, बिना सोचे समझे, बिना जानकारी इकट्ठा करें कहीं पर भी आप निवेश मत करना, अन्यथा दोस्तों रूप में नुकसान सहन करना पड़ सकता है। उसी के साथ उमेश सादिक, इस दिन आपको लाभ हो सकता है। जी हां दोस्तों, जब लाभ होता है, जब पैसा आता है, तो मनुष्य के अंदर एक अलग घमंड ए जाता है, एटीट्यूड ए जाता है। तो ये एटीट्यूड दोस्तों आप अपने अंदर इन 24 घंटे में ना ले। जी हां दोस्तों, अपना व्यवहार बिल्कुल अच्छा बनाकर रखिए, विनम्र व्यवहार बनाकर रखिए, शांति से सभी के साथ पेश आए, अच्छे से सभी से बात करें। देखिए दोस्तों, गुरुदेव कहते हैं कि आप अपनी मीठी वाणी से किसी का दिल दुख भी सकते हैं और किसी का दिल जीत भी सकते हैं, परंतु 24 घंटे में आपको सभी का दिल जितना होगा, सभी से विनम्रता से बात करें, अच्छे से बात करें, किसी का भी दिल ना दुखाए, अन्यथा दोस्तों आपके कम बिगड़ सकते हैं। सारे दोस्तों, आने वाले अगले 24 घंटे में आपको बता दें, छात्र किसी नए कोर्स में एडमिशन लेने का विचार कर सकते हैं। जी हां दोस्तों, यदि आप बहुत समय से कॉलेज या स्कूल में एडमिशन के लिए भटक रहे, तो परेशान चल रहे, तो आने वाले अगले 24 घंटे दोस्तों आपकी जिंदगी में बहुत ही सुनहरे रहने वाले हैं। इन 24 घंटे में दोस्तों आपको किसी अच्छी कंपनी के लिए बुलावा आ सकता है, या तो आपकी पढ़ हो गई है तो आपको कोई अच्छी जगह प्लेसमेंट मिल जाएगी, नौकरी मिल जाएगी, और यदि पढ़ नहीं हुई है तो किसी अच्छे कॉलेज में आपका दाखिला होता हुआ नजर आ रहा है। देखिए दोस्तों, गुरुदेव ने आपके लिए दो लाइन कही है, क्या शानदार लाइन है, जरा कान लगाए सुनिए दोस्तों। परसों तो कोई अपना नहीं, परसों तो कोई अपना नहीं, और मानो तो हर कोई अपना है। की को तो आप जिसे कहोगे वह आपका हो जाएगा, जब तक आपके पास पैसा रहेगा। दोस्तों, हर कोई आपके साथ रहेगा, हर कोई आपकी हान में हान मिलाएगा, हर कोई आपकी बात है सुनेगा। परंतु जब समय आया सभी को परखने का, जब वक्त आएगा सभी को देखने का कि कौन आखिर आपके कम ए रहा है और कौन आखिर आपके कम नहीं ए रहा, जब परखने का समय आएगा तब आपको असलियत पता लगेगी कि कौन अपना है और कौन पराया है।
उसी के साथ दोस्तों 24 घंटे में उपाय कि यदि हम बात करें कि कौन सा उपाय आपको करना है कि उपाय से आपका बेड़ा पार होने वाला है, तो दोस्तों ध्यान लगा के सुनिए, उपाय अगले पांच दिनों का रहेगा। जी हां दोस्तों, आने वाले अगले पांच दिनों तक लगातार पोस्ट शिवलिंग पर बेलापत्र चढ़ा नहीं है। जी हां दोस्तों, रोजाना सुबह के ब्रह्म राक्षस में महादेव का अभिषेक करिए, जल चढ़ाया और शिवलिंग पर अपनी मनोकामना के कर आपको बेलपत्र चढ़ा देना है। इससे दोस्तों आपके सारे कम सिद्ध होंगे। आपके मैन में जो भी मनोकामना है आप भोलेनाथ से का देना, आपकी सारी मनोकामनाएं बिना किसी बढ़ा के, बिना किसी रुकावट के पूरी हो जाएगी। इस बात की हम गारंटी देते हैं। आने वाले अगले सात दिनों में पिछले समय से चल रही कुछ परेशानियों का अंत होने वाला है। देखिए, अगर हमें इस मानव की देह मिली है तो दो कर्म की वजह से मिली है। ध्यान से सुनिएगा। पहला कारण है भोगने के लिए। हमारे जीवन में यूं ही कई समस्या है, हम यूं ही भोग रहे हैं। और दूसरा कारण है बजाने के लिए। लेकिन बहुत सारे कम लोग ऐसे हैं जो भजन करते हैं। आप दूसरे कारण को सार्थक नहीं बना रहे। और सबसे बड़ी बात यही है कि इंसान भगवान के भक्ति करके अपने आप को शिखर पर पहुंचा सकता है, भगवान के भक्ति करके पूर्व जन्म के पापों को काट सकता है और आने वाले भविष्य को शानदार बना सकता है। क्योंकि आगे जो आपके साथ गलत होने वाला है, आगे जो आपके जीवन में बुरा समय आने वाला है, वह होगा केवल और केवल आपके पिछले जन्म के गलत कर्मों के कारण। और अगर भागवत भक्ति की अपने आप सुनहरा बात बहुत समझने वाली है और जो समझ जाएगा उसका जीवन सुधार जाएगा। बस इतना ध्यान रखिएगा, जल्दीबाजी लापरवाही के वजह से खतरे की घंटियां निर्मित हो सकती हैं, यानी गलती आप करेंगे। जल्दीबाजी कब होती है? जब हमें परिवार को समय देना होता है तो हम बहुत सारे कम एक साथ हाथ में ले लेते हैं और सारे कम बिगाड़ देते हैं। देखिए, हर चीज का एक समय निश्चित होना चाहिए। ऐसा नहीं है कि बहुत सारा कम है तो आप परिवार को समय नहीं दे पाएंगे। एक समय निश्चित करिए, इतना समय कम के लिए, इतना समय आराम के लिए और इतना समय परिवार बीवी बच्चों के लिए। तो आपका एक संतुलन जीवन में बना रहेगा और यही संतुलन आपको हिम्मत भी देगा और यही संतुलन आपको जीवन में आगे भी रखेगा। व्यवसाय में कोई डील फाइनल करते समय सभी पहलुओं पर सोच विचार जरूर करना है कि आप गर्ल जल्दीबाजी में कोई गलत निर्णय तो नहीं ले रहे। इस समय टैक्स संबंधित जो भी फाइल है उन्हें पूरी तरह से व्यवस्थित रखना है, यह भी बहुत ज्यादा जरूरी है। ऑफिस में अपने सहयोगियों के साथ अपवाद विवाद बिल्कुल भी ना करें। जो चल रहा है उसे चलने दीजिए, क्योंकि जो गलत कर रहा है उसे परमात्मा स्वयं देख लेंगे। आपके साथ जिसने गलत किया है और आपने फिर भी कुछ नहीं कहा है तो आपका बदला फिर ऊपर वाला लेगा, आपको बोलने की जरूरत नहीं है।
आपको मेहनत इतनी खामोशियों से करनी है कि आपकी सफलता शोर मचा दे। अपने व्यक्तित्व बहन सहन के प्रति आपको सजग रहना होगा। समाज में आपकी छवि और भी ज्यादा निखार जाएगी। किसी भी प्रकार के लेन देन में थोड़ा सावधानी बरते हो सकता है आपको कोई धोखा दे और आर्थिक परेशानियों में उलझा दे। अगर आंखें खुली रखेंगे, लोगों पर जांच पड़ताल करते रहेंगे तो इस तरह की मुसीबतें आपको परेशान नहीं करेगी। व्यवसाय में अपने कम की क्वालिटी को और ज्यादा बेहतर बनाने की जरूरत है। देखिए, आपकी राशि वो अगर ब्रह्मांड की सबसे शुभ राशि बनाना है तो इतना ध्यान रखना होगा कि आपके अंदर एक गुण जो बाकियों से अलग हो, आपके अंदर एक कला हो जो बाकियों से अलग हो। और यकीन मानिए, अगर आप भीड़ का हिस्सा है तो भीड़ के समान ही धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे। अगर भीड़ से आप अलग है, आपके अंदर कुछ अलग क्वालिटी है, तो आप एकदम से रॉकेट की तरह आगे बढ़ेंगे। आने वाले अगले सात दिनों में सावधानियां आपको क्या क्या बरतनी है, आगे उन पर विचार विमर्श कर रहे हैं, अभी बताएंगे और वीडियो के अंत में को देंगे जबरदस्त दो उपाय। तो थोड़ा सा समय निकालिए और वीडियो को आप अंत तक जरूर। सकारात्मक बदलाव आने की संभावना है, इसलिए कोशिश आपको यही करनी है कि आप हर मुकाम पर पॉजिटिव थिंकिंग रखें, क्योंकि इंसान की जीवन में गड़बड़ तभी होती है जब वह बहुत ज्यादा नेगेटिव हो जाता है कि आप मुझसे नहीं हो पाएगा। जब वह बात बात पर सोचने लगता है कि मैं अगर एक कम करूंगा तो बर्बाद हो जाऊंगा। अपनी क्षमताओं पर विश्वास रखना है कि मैं कर सकता हूं, मुझे किसी के सहारे की जरूरत नहीं। इस समय पैसों का लेन देन भी बड़ा सोच समझकर ही आप करें। उम्मीद करो अनुसार परिणाम अगर कब मिलते हैं तो सुधार लाइए, मनन चिंतन करिए कि मैं कहां गलती कर रहा हूं। अगर कोई गलती निकल कर आती है उसे गलती पर कम करिए, लेकिन कहीं कहीं पर खतरे की घंटियां भी दिखाई दे रही हैं। है जैसे कि आपका जिद और शंकालु स्वभाव आपके लिए कभी कभी मुसीबत खड़ी कर देता है। यहां पर आपको थोड़ा सावधान रहना है। व्यापारिक मंडी के बावजूद परिस्थितियों धीरे धीरे लाभदायक हो जाएगी। चिंता करने की कोई बात नहीं है। योजनाबद्ध तरीके से अगर आप अपने कम को अंजाम देते हैं तो बहुत कुछ अच्छा आने वाले समय में आपके साथ होगा। अगले सात दिन फरवरी का धीरे धीरे अंत करने वाले हैं और हमारे जिम्मेदारी है कि हम फरवरी का जो अंत है वो शुभेच्छाओं के साथ करें। तो ऐसे में आपकी पर्सनैलिटी को लेकर, आपके आत्मविश्वास को लेकर बहुत सुधारना रहने की जरूरत है। साथ ही साथ अलसी भी सुस्ती हावी होने की वजह तुम कार्यों को नजरअंदाज आप ना करें। मतलब कोई खास कम बचा है तो नींद को साइड में रखकर कि पहले उसे वर्ण आर्थिक नुकसान होने की संभावनाएं नजर आ रही हैं। घर में बड़े बुजुर्गों के स्वास्थ्य का ध्यान रखना भी आपकी पहले जिम्मेदारी है। इस समय व्यवसाय में महत्वपूर्ण उपलब्धियां आपके हाथ में ए सकती। किसी बड़ी कंपनी के साथ आपका जुड़ाव हो सकता है, आपको सफलता भी जरूर मिलेगी। साथ ही साथ दोस्तों, धार्मिक तथा आध्यात्मिक गतिविधियों के प्रति आपकी आस्था बढ़ेगी।
दृष्टिकोण में सकारात्मक परिवर्तन आएगा और पिछले काफी समय से जो व्यस्तता चल रही थी, अब एक सुकून का एहसास होगा और घर में बुजुर्गों का मान सम्मान आपके जीवन में धन के कभी कमी नहीं आने देगा। आजकल के परिवार बिखर बहुत ज्यादा रहे हैं क्योंकि वो बुजुर्गों के घर के बुजुर्गों का सम्मान नहीं करते। आपको यह गलती नहीं करनी है। आप उनका सहयोग करना है, उनकी वैल्यू समझनी है, उनका आदर सत्कार करना है। साथ ही साथ दोस्तों, व्यवसाय गतिविधियों में जो परिवर्तन हुए हैं वह लाभदायक साबित होंगे। अधिकारियों से बातचीत थोड़ी कम रहेगी, लेकिन रिजल्ट बड़े अच्छे आएंगे। किसी कमजोरी पर अपने आप विजय का लेंगे। आपने सोचा नहीं होगा कि मेरे साथ ऐसा भी हो सकता है, जो कि अच्छे रहेंगे, जो कि सकारात्मक रहेंगे। ये बहुत बढ़िया बात है। कई बार हम उम्मीद लगाते हैं कि मेरे साथ आने वाले कल में ऐसा होगा, लेकिन कभी भी वह नहीं हुआ जो हमने सोचा था, बल्कि वही हुआ है जो भगवान ने सोचा है। लेकिन कभी-कभी ये चीजें हमें खलती है कि मैंने तो ऐसा सोचा था और ऐसा हो गया। लेकिन जब समय बीतता है तो हमें समझ आता है कि भगवान ने जो किया था हमारे अच्छे के लिए किया था, यानी ज्यादा सोच विचार करने में उलझी है। होना वही है जो राम रचे राखा। तो हम क्यों फालतू की चिंताएं अपनाते हैं? अपने कार्यों को बेहतरीन तरीके से पूरा करने में आप सक्षम रहेंगे। इस वजह से आपके बॉस आपसे बड़े खुश होने वाले हैं। किसी नजदीकी व्यक्ति से आपकी मुलाकात होगी और महत्वपूर्ण मुद्दों पर विचार विमर्श होगा। और वह क्या बातें होने वाली है यह तो आप और वही जानते हैं। धार्मिक संस्था में सेवा संबंधित कार्यों में उचित समय व्यतीत होने वाला है। संभावना पूरी पूरी बन रही है। मान लीजिए कोई प्रेत समस्या चल रही थी तो अभी वह और अधिक उलझ सकती है। कई बार होता है कि हम चीजों को सुलझाना चाहते हैं, लेकिन वह हमारी बेवकूफी की वजह से और उलझ जाती है। तो आप कोई भी गलत कदम ना उठाएं, आप कोई भी गलत प्रयास ना करें और न ही किसी गलत तरीके से अपने काम को अंजाम दें। ईमानदारी के साथ चलेंगे तो आपके लिए दोस्त तो ज्यादा अच्छा रहेगा। किसी भी सरकारी काम को लापरवाही के साथ ना करें, क्योंकि सरकारी कार्यों में लापरवाही दिखाना या उन्हें अधूरा छोड़ना बहुत बड़ी मुसीबत लेकर आ सकता है। इसी के साथ दोस्तों, दूसरों का कोई काम है या दूसरों का कोई विवाद है तो उसमें आपको किसी प्रकार का हस्तक्षेप नहीं करना है। व्यापार में अपेक्षित लाभ न होने से मन खिन्न रहेगा, धन का अभाव खटकता रहेगा। किसी आर्थिक लेन देन में अत्यधिक सजगता एवं सावधानी बरतें, अन्यथा बात बनने की बजाय बिगड़ जाएगी। नौकरी में भाग दौड़ अधिक रहेगी, लेन देन कम होगा। विदेश सेवा अथवा विदेशी कार्य से जुड़े लोगों को धन लाभ होने के योग्य है। कीमती वस्तु गुम अथवा महत्व चोरी हो सकती है। आपके द्वारा किए गए नवीन प्रयास काफी फायदेमंद साबित होने वाले हैं। साथ ही साथ आपका अपने काम के प्रति मेहनत बहुत जबरदस्त परिणाम दिखाने वाले हैं। लेकिन दोस्तों, जो आपकी महत्वपूर्ण फाइलें हैं, जो आपके महत्वपूर्ण पेपर हैं, आपको उन्हें बहुत ही संभाल कर रखना होगा।
वरना आप किसी मुसीबत में पड़ सकते हैं, क्योंकि ये फाइलें या पेपर गलत हाथों में चल गए तो आपकी पूरी मेहनत को बर्बाद कर सकता है। इन पूरे पंद्रह से सोलह दिनों में जो कि मार्च माह का अंत करने वाले हैं, हमें समय का सम्मान करना होगा, क्योंकि एक बार एक इंसान ने समय से पूछा कि मैं लगातार हार क्यों जाता हूं, तब समय ने जवाब देते हुए कहा कि चाहे धूप हो या छाव हो, काली रात हो या बरसात हो, जिंदगी में चाहे कितने भी बुरे हालात हो, मैं हर वक्त चलता रहता हूं, इसलिए मैं जीत जाता हूं। इंसान अगर तू भी मेरे साथ चलेगा तो मैं तुझे भी कभी हारने नहीं दूंगा। यानी जीवन में जो इंसान समय के साथ चलता है वह हमेशा जीतता है। इसीलिए आपको इन पांच से छह दिनों में समय का बहुत ज्यादा सम्मान करना है। आपके लिए यह दौर विशेष उपलब्धियां लेकर आ रहा है। हमने आपको बताया था कि कलयुग में कोई पैदा नहीं हुआ जो आपकी बराबरी कर सके। इसीलिए दोस्तों, खुद को बड़ा समझना है, लेकिन उसका घमंड आपके अंदर नहीं आना चाहिए। हर व्यक्ति को भगवान ने कुछ खूबी देकर भेजा है, कुछ खासियत देकर भेजा है। जब तक कि वह उसे पहचान नहीं लेता तब तक वह खुद को कम समझता है। लेकिन जब आपको पता चल जाता है मेरे अंदर भी एक खासियत है, तो बहुत सारे लोग हैं जो इसका सही इस्तेमाल करते हैं। लेकिन बहुत सारे लोगों के अंदर घमंड आ जाता है कि मैं अच्छा गा लेता हूं, मैं अच्छा नाच लेता हूं, मैं अच्छा बोल लेता हूं, या फिर जो भी आपके अंदर खूबी है, इतना ध्यान रखिएगा। आपके अंदर जो भी टैलेंट हो, जो भी कला हो, उसका घमंड मत करिएगा, क्योंकि पत्थर पानी में अपने वजन के कारण ही डूबता है। किसी प्रियजन से दूर जाना पड़ सकता है। प्रेम संबंध में अत्यधिक तर्क वितर्क से बचें, अन्यथा बात बिगड़ सकती है। दाम्पत्य जीवन में पति पत्नी के मध्य पारिवारिक समस्या को लेकर कहां सुनी हो सकती है। माता पिता से अपेक्षित भावनात्मक सहयोग मिलने से मन बेहद दुखी रहेगा। संतान के भविष्य को लेकर असमंजस बना रहेगा। इस समय भाई बहनों के साथ को बहुत ज्यादा संभाल कर चलना होगा। अगर व्यवसाय को लेकर कोई सी भी या होने वाली है तो आप उसे इस समय के लिए स्थगित कर दें, क्योंकि इस वजह से कार्य से कार्य क्षेत्र में व्यवस्था गड़बड़ा सकती है। सरकारी गतिविधियों में आपको बेहतरीन मुनाफा मिलने की संभावनाएं हैं। पिछले कुछ समय से वर्किंग महिलाओं के लिए बेहतरीन स्थितियां बनी हुई थीं और अभी भी बनी रहेगी। बस जरूरत अपने को ईमानदारी सही ढंग से पूरा करने की। आपके बहुत सारे काम होंगे जो फोन पर ही निपट जाएंगे। ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं होगी। आप बस अपने स्टाफ को व्यवस्थित रखें और अपने काम को स्टाफ के भरोसे न छोड़ें। एक चक्कर लगाते रहें और स्थितियों को देखते रहें, जांचते रहें। निवेश संबंधित कोई भी फैसला लेने से पहले उस पर पुनर्विचार आपको जरूर करना है। थोड़ी सी भी लापरवाही बड़ा खामियाजा भुगत सकती है। अपने मानसिक और शारीरिक स्वास्थ्य को लेकर आपको थोड़ा सजग रहना होगा।
ज्यादा सोच विचार करने से सिर दर्द और तनाव हो सकता है। धार्मिक तथा सामाजिक गतिविधियों में आपका रुझान बढ़ने वाला है। आपके व्यक्तित्व में सकारात्मक परिवर्तन आने वाला है। साथ ही जीवन से जुड़े प्रत्येक कार्य को करने में आपका बेहतरीन नजरिया प्राप्त होगा। कई बार लापरवाही की वजह से आप मुश्किल में पड़ सकते हैं। अपने महत्वपूर्ण वस्तु अथवा दस्तावेजों को आप संभाल कर रखें। खोने पर इनका गलत इस्तेमाल किया जा सकता है, जिसका नकारात्मक प्रभाव आपके स्वाभिमान पर पड़ेगा। तो आपको बहुत ज्यादा इस क्षेत्र में सावधान रहना है। बच्चों के साथ कुछ समय व्यतीत करें। इससे उनमें सुरक्षा की भावना उपजे कि उन्हें ऐसा लगेगा कि आप उनके सपोर्ट में हैं और आप जब तक खड़े हैं कोई उनका बाल भी बांका नहीं कर सकता। इंपोर्ट एक्सपोर्ट संबंधित व्यवसाय पर आपको ज्यादा ध्यान देना चाहिए। इस समय फायदेमंद परिस्थितियां बनी हुई हैं। सरकारी सेवारत लोगों को कोई स्पेशल ड्यूटी लग सकती है। इस समय की गई मेहनत आपके भविष्य में बहुत उचित परिणाम देगी। इसलिए मेहनत करने में आनाकानी नहीं करनी है। बहुत अधिक व्यस्त रहेंगे। कामकाज में मोबाइल और ईमेल के माध्यम से आपको महत्वपूर्ण सूचना मिलने वाली है, तो उन पर ध्यान बनाए रखें। गंभीरता से काम लें। भविष्य में आपके लिए बहुत ही फायदेमंद यह योजनाएं साबित होंगी जो अभी आपके हाथ लगेगी। घर के बड़े बुजुर्गों का मार्गदर्शन और आशीर्वाद अगर आपके ऊपर बना रहेगा तो बड़ी से बड़ी मुसीबत से बाहर आ सकते हैं। कहते हैं जिसका मन शांत, वह जीवन में हर कुछ कर लेता है प्राप्त। अर्थात अपने मन को शांत बनाए रखे और अभिमान से बचे रहिए। ये दो काम आपने करे और भावनाओं में बहकर कोई निर्णय नहीं लिया तो आपकी न तो धन हानि होगी, न कोई आपको उल्लू बना पाएगा और न ही आपका कोई फायदा उठा पाएगा। बस इतना करना है कि मन को शांत बनाए रखना है, घमंड नहीं करना है और भावनाओं में बहकर कोई निर्णय नहीं लेना है। फिर देखें जिंदगी की गाड़ी कितनी खूबसूरती के साथ आगे बढ़ती है। यदि किसी समस्या के समाधान को लेकर असमंजस की स्थिति में आप खुद को पाते हैं तो कोई न कोई आपके शुभ चिंतक जरूर होंगे। जब भी कोई हमारी बहुत ज्यादा मदद करता है तो हम तो खुश हो जाते हैं, परंतु समझदार व्यक्ति केवल एक बात करता है कि आज से पहले तो मेरी मदद नहीं करता था, अचानक इसे मेरी मदद का भूत कैसे सवार हो गया। तो आपको बस इतना ध्यान रखना है कि अगर उसका कोई इसके पीछे स्वार्थ है तो उसे पहचानना है, क्योंकि कहीं ऐसा न हो वह अपने स्वार्थ के चक्कर में आपको ले डूबे। क्योंकि हम आपको बता चुके हैं आने वाले सात दिनों में नकारात्मक ग्रहों का प्रभाव थोड़ा ज्यादा नजर आ रहा है। आपको थोड़ा ज्यादा सतर्क रहना है, थोड़ा चतुर बनना है। आपके स्वास्थ्य में कुछ गिरावट रहेगी। किसी परिजन का कोई अप्रिय समाचार आने से मन अशांत रहेगा। हड्डी संबंधी रोग में कुछ वृद्धि हो सकती है। उधर विकार के कारण पेट दर्द, उल्टी, दस्त आदि होने की संभावना है।
आपका स्वास्थ्य खराब होने पर तुरंत चिकित्सक को दिखाएं, परेशानी बढ़ सकती है। खाने में हल्का भोजन लें, व्यायाम करें। अगर आप भोले हैं तो दुनिया आपका फायदा उठाने में बिल्कुल भी हर्ज नहीं करेगी। किसी भी गलतफहमी को विवाद में न बदलने दें, उसे संवाद से दूर करें, यह बहुत जरूरी है। वैवाहिक जीवन सुखमय बना रहेगा। इसी के साथ शुरुआत कैरियर कारोबार में मनचाही प्रगति मिलेगी। आपको छोटी मोटी अड़चनों के बावजूद अच्छा खासा धन लाभ होने वाला है। इसके साथ आप संचित धन में भी वृद्धि होगी और नौकरी पेशा लोगों की आय के नए स्रोत।
तो मित्रों, इस समय के अंतराल में ध्यान रखना है कि जितना ज्यादा हो
सतर्क होगा की चिंताओं को लेकर परेशान नहीं होना है।
उन पर
नौकरी पेशा लोगों को अपने सीनियर और जूनियर दोनों को मिलाकर चलना है और की अगले सात
कि आपके हाथ कोई ऐसी बड़ी योजना जो योजना जिंदगी को संवार।
कई बार लोग हमारे खिलाफ षड्यंत्र रचेंगे।
मित्रों, हम
जितना अच्छे जा रहे हैं जीवन में, वह हमें गिराने का प्रयास परंतु हमें भी चाहिए कि हम जिंदगी में
करने का प्रयास, जी हाँ प्रभावशाली लोगों का सहयोग आपके उत्साह
सुबह होने तक तो फूलों को भी यह पता कब्र पर या भगवान के चरण इसलिए आपको उनका आपका भविष्य कैसा तो भविष्य की चिंता में उलझना या तो सफल होंगे उन्हें कहीं अचानक है।
प्रभावशाली लोगों के में रहकर आप जीवन में बहुत कर सकेंगे और उनका सहयोग आपके दोगुना कर देगा। काफी लंबे वक्त से आर्थिक तंगी से गुजर रहे थे, कुछ न जीवन में सीखेंगे जिससे कई परेशान
अगर आज उदास हो आने वाले कल के चक्कर में तो अपना वर्तमान भी खराब जो कि बिल्कुल भी सही प्रेम संबंधों में
इस बात का भी ध्यान जीवन से जुड़ी कई परेशानियां लेकिन कुछ परेशानियां एक के बाद पुनः लौट कर भी
कदम बढ़ाना अपने प्रेम का प्रदर्शन करने से बचना है, अन्यथा सामाजिक कलंक
वैवाहिक बंधन में यदि आप बंधना चाहते हैं
लंबी दूरी थोड़ा सा पर जाने के योग बनेंगे।
मित्रों कहते सब्र
इसी के साथ योजनाबद्ध तरीके से कार्य करेंगे सफलता अवश्य मिलेगी।
और आपको छोटी बातों
लेकिन कार्यों में अगर योजनाएं नहीं है आना।
तो फिर मजा नहीं घर परिवार में शुभ और मांगलिक धार्मिक कार्यक्रम संपन्न होने के योग आर्थिक स्थिति सामान्य ही सही, लेकिन हार होने अगर आपके मन में बहुत दिनों से कुछ कामना बसी हुई आप चाहते हैं वह पूरी हो जाए तो आपको कहीं न कहीं किसी इष्ट मित्रों से सहयोग जरूर लेना अगर उसका थोड़ा सा अनुभव आपने कर लिया अपने काम में तो यकीन मानिए आपके वह काम पूरा हो सकता है।
यदि कुछ भला बुरा बिल्कुल भी लोड छोटी छोटी, आप दिल पर लेकर बैठे। दुख ही मिले, माता पिता के जा रहे हैं। खरीदें मित्रों, अगर
थोक के मामले में कारोबारियों को ज्यादा मुनाफा होने वाला आर्थिक क्षेत्र में किए गए प्रयासों में
देंगे तो आपकी खुशी से बढ़कर कुछ अगर
आर्थिक मामलों में पूंजी निवेश आदि के लिए किसी रुके हुए कार्य के पूर्ण होने से अब आर्थिक पक्ष सुधरने की संभावना है।
चाहे पैसा खर्च करना आपके जीवन
को भी उधार धन देने या उधार लेने से बचें, क्योंकि आप जिस व्यापार में योजनाबद्ध तरीके से कार्य करने से ही उन्हें आपकी चिंता हो सकती है।
प्रेम संबंधों में प्रगाढ़ता आएगी
और आपसी विश्वास गुजरे तो चुप्पी साधे रहे।
लव पार्टनर के साथ समय बिताने के कई
परिवार के साथ कहीं मॉल घूमने
हम आपको बता चुके हैं और वहां
अपने प्रेम का प्रदर्शन मत कीजिएगा, मित्रों, भाइयों का सहयोग आपको बहुत बेहतरीन
वरना सामाजिक आने वाले सात दिनों में कई अपशगुन आपको अपने घर में देखने को मिले या प्यार में हो। हो सकता है के बिल्ली आपके घर में काली दिखाई दे या फिर आपके घर का शीशा या फिर कुछ ऐसी ऐसी प्रतिक्रिया हो कि बुजुर्ग लोग यह कहें कि यह तो अपशगुन है, परंतु इसकी नकारात्मकता को दिमाग पर हावी मत होने दीजिएगा, वरना बड़ा अनर्थ हो जाएगा।
साथ ही देते हैं मित्रों की बेकार तो तुरंत साथ ही जिस
कई बार ऐसा देखा जाता है कि कुछ चीजें इनडायरेक्टली हो जाती हैं संयोगवश, परंतु उसकी नकारात्मकता को हम हमारे दिमाग पर इतना बिठा लेते हैं कि वह चीज सच हो जाती है।
अचानक नकारात्मकता गलती किसी की
कहते हैं ना, हमारा जो कॉन्शियस माइंड है, जो हमारा दिमाग का पिछला हिस्सा है, मित्रों, उसमें अगर हम बहुत ज्यादा विचार कि चीज को तो वह
बहुत ही लाभदायक आपके द्वारा की जा रही योजना जो है बहुत फायदेमंद।
इसलिए यह वैज्ञानिक जीवन में संतुलन बनाए रखने की जितनी उतना बढ़िया आपके लिए दिमाग में नहीं जितना ज्यादा हम सोचेंगे तनाव उतनी सच होना शुरू हो अगर हम यह सोचेंगे कि इसका हमारे जीवन पर
और इसका ज्योतिषीय आधार कि हमें नकारात्मकता लक्ष्य आपकी क्षमता कई गुना बड़ा वह लक्ष्य को छोटे छोटे हमारे गुरु जी कहते हैं कि अपने दिल उसे कहने का साहस,
तो हमारे अच्छे दिन अगर हम दूसरों के दिल में जो उसे समझने की कला तो रिश्ते परिणाम वैसे हो जाएंगे।
मतलब निकालते यकीन मानिए जी हाँ, जीवन में हमेशा एक बात ध्यान रखिएगा।
जैसा आप सोचेंगे तो अब आप
यदि आप विचार में जो है वह आप
आपको किस तरह से अपना जीवन
उन लोगों के दिल में जो है उसे
या तो अच्छा अच्छा सोच करके अपनी
तो ये जो दो गुण होते हैं
या रिश्तों को बनाए रखने के लिए बहुत जिंदगी को बर्बाद कर।
तो गुरु जी का ये ज्ञान आज ही से अपने जीवन में जरूर अमल गुरु जी का ये ज्ञान अच्छा लगा अब कमेंट बॉक्स में राधे राधे अवश्य लिखिएगा।
हमारा जो हमने बखूबी किया। आगे यह आपके
तो चलिए मित्रों बात करते हैं।
दोस्त, समय आ चुका है
चौबीस घंटों के बारे में महत्वपूर्ण राशि।
ये सर्व शक्तिशाली और चमत्कारिक उपाय आपकी जिंदगी में जबरदस्त परिवर्तन लेकर आए।
खर्चों पर इसलिए आपको एक चलना होगा।
साधारण और सरल से उपाय अगर आपने कान लगाकर सुन लिया तो आपकी जिंदगी बदल भी सकती सबसे पहला उपाय सोमवार के लिए जरा ध्यान
कभी कभी वह अनियंत्रित। आपकी आर्थिक स्थिति डगमगा
आपको बिल्व पत्र लेना है, उसके ऊपर सफेद चंदन लगाकर महादेव को अर्पित करते हुए हैं
कोई और परिवार का कोई सदस्य आपकी बुराई आपके जीवन साथी जिसके कारण आप
ओम इस मंत्र का आपको जाप जी हाँ दोस्तों के बीच एक बात ध्यान रखिएगा, ये पत्ता आप एक साथ ग्यारह एक सौ अक्सर आपने देखा होगा जहां पर रिश्तों की बुनियाद अच्छी वहां पर
तो मित्रों किसी भी संख्या जो आपका भाव होगा जो आपकी श्रद्धा होगी वह एकदम सही होनी चाहिए।
इसलिए दूसरा उपाय मंगलवार के लिए आपको इलेन पीपल के ऐसे परिवार में भड़काने इन्हें घर साफ स्वच्छ जल से आपको धो लेना है।
रखिएगा नजर लगाने जो कहीं से भी कटे फटे ना उन्हें देना चाहिए, साथ ही ध्यान में उसके ऊपर श्री राम हर पत्ते पर जब आप श्री राम लिख लें
चंदन से समाज अच्छी छवि बनाए रखने उसकी ज्यादा समस्याएं उत्पन्न आप किसी भी हनुमान मंदिर में जाकर बजरंग बली को अर्पित कर।
और उस माला को यदि किसी यात्रा पर आप पड़े तो
यकीन मानिए बहुत चमत्कारिक उपाय है, क्योंकि यात्रा रहेगी प्रभु का आशीर्वाद जरूर प्राप्त आपको अच्छे से।
जिसे जो भी करता है सावधानी अगला उपाय यह है बिल्व पत्र कटा
आपको अपने माता पिता हुए वादे को पूरा फटा न हो, नहीं तो वह आपसे नाराज हो सकते हैं।
बेल
विद्यार्थियों को भी शिक्षा में कुछ चुनौतियों का सामना सोमवार के दिन को है।
लाल चंदन
देवों के टीके लगाने के बाद किताब में लिखा हुआ है कि इस दिन उस पर गाय के मंदिर जाकर शिवलिंग पर और दोस्तों पानी सहित आदि चीजों
दोनों पत्तियों पर लाल घी से इस बिलपत्र शिवलिंग के अशोक सुंदरी वाले चढ़ा देना जो का जाप कर ऐसा करने से
ये ध्यान रखें कि ए यू एम नमः शिवाय मंत्र वह शिवलिंग की ओर आपकी सभी इच्छाएं पूरी होती हैं।
रखें शनिवार के दिन जीवन में कुछ होगी, इस उपाय को करने से माना जाता है धन सारी समस्याओं का अंत होगा।
यह उपाय सूखे नारियल बहती नदी में चाहे कि आर्थिक समस्याओं आप नजर दोष के चलते अगर समस्या का सामना कर रहे हैं तो नारियल का यह उपाय काम कर सकता है।
ख्वाहिश बने अगर कुछ तो कनक धारा स्तोत्र का पाठ करना चाहिए।
काले कपड़े में नारियल को बांध कर मेन गेट इस स्तोत्र का पाठ करने से आपको काफी धन लाभ मिलता है। आप कनक धारा स्तोत्र का पाठ प्रतिदिन कर सकते हैं, लेकिन अगर आप रोज इसका पाठ करने में समर्थ नहीं हैं तो आपको कम से कम शुक्रवार के दिन कनक धारा का पाठ अवश्य करना चाहिए। अगर आप श्रद्धापूर्वक इसका पाठ करते हैं तो आपको जीवन में प्रगति मिलती है और धन से जुड़ी सभी परेशानियां दूर हो जाती हैं।